Good evening friends, welcome back. आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए सबसे पहले हम डेटा पॉइंट्स को यहाँ पे देख लें। तो अगर हम कैश का डेटा देखें तो आपको दिखेगा F I S net seller है, 100 करोड़ के आसपास इन्होंने कैश में सेलिंग की है। वहीं डी I S की बात करें तो लगभग 1000 करोड़ के आसपास इन्होंने कैश में बाइंग की है। अगर हम डेरिवेटिव का डेटा यहाँ पे देखें तो आपको फ्यूचर के अंदर दिखेगा जो कल क्लाइंट शॉर्ट पोजीशन बना रहे थे उसमें से थोड़ी बहुत शॉर्ट पोजीशन उन्होंने क्लोज की है। यहाँ पे नॉमिनल सा लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट किया है। जो डी I S है उन्होंने भी शॉर्ट कवरिंग करके मार्केट को कंट्रोल करने की कोशिश की। अगर हम बात करें यहाँ पे एफ I S की तो कोई खास एक्टिविटी नहीं है, 3700 के आसपास शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट किया है, लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट थोड़ी बहुत क्लोज किया है। और प्रॉप डेस्क की भी कोई खास एक्टिविटी नहीं है, लगभग 1400 के आसपास शॉर्ट, शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे क्लोज किया और लगभग 2000 के आसपास लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट को भी क्लोज की गई है। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पे देखें तो ये आपको दिखेगा 3400 के आसपास जो कॉन्ट्रैक्ट है वो क्लोज की गई, मार्केट ग्रीन में क्लोज हुई। तो ये एक शॉर्ट कवरिंग की तरफ इशारा कर रहा है कि मार्केट के अंदर शॉर्ट कवरिंग की गई। बट ये जो बाइंग लास्ट टाइम में हमें देखने को मिली ये कैश सेगमेंट के द्वारा लाई गई थी, जहाँ पे डी I S ने बिल्कुल कंसंट्रेटेड तरीके से जो हैवी वेट्स है उसमें बाई की, इस वजह से ये जो अपमूव थी लास्ट में वो देखने को मिली। ऑप्शन के डेटा की बात करें तो ऑप्शन में यहाँ पे बड़ा प्लेयर जो भी है वो कोई भी पोजीशन यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड नहीं किया उन्होंने, तो यहाँ पे ना ही शॉर्ट ना ही लॉन्ग कोई भी फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट कैरी नहीं की जा रही है। तो अगर हम डेटा पॉइंट का कंक्लूजन निकालें तो कैश का डेटा हमें स्ट्रेंथ की तरफ इशारा कर रहा है, क्योंकि जो डी I S की बाइंग की नंबर है वो बहुत ज़्यादा है। फ्यूचर का डेटा भी हमें एक स्ट्रेंथ की तरफ इशारा कर रहा है। अगर हम ऑप्शन के डेटा की बात करें तो ये एक न्यूट्रल व्यू यहाँ पे शो कर रहा है, एक न्यूट्रल सेंटीमेंट शो कर रहा है। तो ओवरऑल अगर हम डेटा पॉइंट का कंक्लूजन निकालें तो अकॉर्डिंग टू डेटा पॉइंट्स जो मार्केट का सेंटीमेंट है वो स्ट्रेंथ की तरफ रहने की चांसेस है, मतलब स्ट्रॉन्ग रहने की चांसेस है। तो according to data point Monday को मार्केट पॉजिटिव बाइस के साथ ट्रेड करना चाहिए। बट हम कोई भी ट्रेड डेटा पॉइंट्स के बिहाफ पे नहीं लेते हैं, प्राइस एक्शन को जरूर कंसिडर करते हैं और प्राइस एक्शन को हम ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। तो अगर हम यहाँ प्राइस एक्शन में देखें तो हमने NIFTY में कल डिस्कस किया था कि अगर मान लीजिए कि NIFTY फ्लैट खुल के इस लेवल के नीचे निकलता है तो हम इमीडिएट शॉर्ट करेंगे। आ, मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चार्ट को स्विच कर देता हूँ कि NIFTY अगर मान लीजिए कि यहाँ पे फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद इसके नीचे निकलता है तो हम इमीडिएट इसको शॉर्ट करेंगे। 20 से 25 रुपये का stop loss one is to two के लिए हम प्लान करेंगे। बट NIFTY बहुत बड़ा गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद मैंने आपको ये बताया था कि अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है तो हम 5 और 13 पीरियड का मूविंग एवरेज यूज़ करेंगे। अगर हमें वहाँ पे कोई सेटअप मिलता है तो हम ट्रेड करेंगे, या फिर 5 मिनट पे कोई प्राइस एक्शन दिखता है तो फिर हम ट्रेड लेंगे। तो NIFTY में तो नहीं मिला, NIFTY में ना 513 पे मिला और ना ही वो प्राइस एक्शन पे मिला, बट bank NIFTY के अंदर एक अच्छा ट्रेड देखने को मिला और काफ़ी डिसेंट सा प्रॉफिट bank NIFTY के अंदर हुआ। मैं आपको आगे चल के वो दिखाऊंगा। तो NIFTY के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन हो सकता है? तो NIFTY में एक रिलीफ रैली आने की चांसेस है, क्योंकि डेटा पॉइंट भी सजेस्ट कर रहे हैं कि मार्केट में थोड़ा स्ट्रेंथ रहने की चांसेस है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो NIFTY में यहाँ से इस एरिया से थोड़ा सेलिंग हमें देखने को मिला। It means कि हम अभी भी बाइंग के साइड का हम कोई भी ट्रेड प्लान नहीं करेंगे, हम शॉर्ट ही देखेंगे। तो NIFTY कोशिश करेगा कि एक पुल बैक थोड़ा ऊपर को आए, माइट बी 250 या 300 तक के लेवल तक को यहाँ पे ये रिटेस्ट करे। अगर इस लेवल में, ये रेजिस्टेंस का लेवल है, यहाँ से हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिली है। अगर NIFTY यहाँ आता है, यहाँ आने के बाद एक प्राइस एक्शन दिखता है हमें, तो हम शॉर्ट के साइड के लिए प्रेफर करेंगे, ये ज़्यादा हमारे लिए फेवरेबल होगा। स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे।
या फिर NIFTY अगर मान लीजिए बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाता है, थोड़ा बहुत, बहुत बड़ा नहीं, थोड़ा बहुत गैप डाउन खुल जाता है, कहीं पे भी अठारह हज़ार एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास के आसपास में गैप डाउन खुलता है, तो हमने डिस्कस किया कि अठारह हज़ार एक सौ एक बहुत ही अच्छा NIFTY के लिए बेस है जो इतनी आसानी से NIFTY नहीं तोड़ रहा है। प्लस यहाँ पे ये जो लास्ट स्विंग है तो यहाँ पे it means कि यहाँ पे बायर्स एक्टिव है, तो अगर थोड़ा बहुत गैप डाउन खुलता है तो यहाँ आने के बाद हो सकता है कि थोड़ा ये हॉवर करे, देन आफ्टर वापस से बाउंस करे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ आने के बाद ये हॉवर करता रहे, देन आफ्टर ब्रेकडाउन दे। अगर ब्रेकडाउन देता है तो हम अग्रेसिव शॉर्ट करेंगे, इसके ऊपर का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए हम यहाँ पे प्लान करेंगे। अगर हम bank NIFTY की बात करें तो bank NIFTY में जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे हमें प्राइस एक्शन देखने को मिला। मार्केट गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद थोड़ा नीचे को प्रॉफिट बुकिंग आई और यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के ब्रेकडाउन हुआ। तो जिसने भी शॉर्ट किया होगा ईजिली आपको यहाँ पे वन इस टू टू का टारगेट मिला होगा। देन आफ्टर अगर आप फाइव और थर्टीन पीरियड का यहाँ पे सेटअप लगा के देखेंगे तो आपको यहीं पे इस एरिया में कहीं पे शॉर्टिंग का अपॉर्चुनिटी मिला होगा और यहाँ आके जो है वो आपका ट्रेड जो है इस जगह पे उसने सिग्नल दिया था कि आप ट्रेड से एग्जिट कर जाइए। तो अगर आप आपने फाइव थर्टीन पीरियड का जो मूविंग एवरेज है उसका वीडियो नहीं देखा है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, प्लस उस वीडियो को मैं एंड वीडियो में डाल दूंगा, आप वहां जाके उसको देख सकते हैं। तो bank NIFTY के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा कल के लिए, तो bank NIFTY में एक अच्छा मोमेंटम हमें अपसाइड में देखने को मिला, मतलब कि यहाँ पे आप देख सकते हैं डबल बॉटम का फॉर्मेशन करके यहाँ पे बाउंस किया। बट bank NIFTY हम तब तक लॉन्ग नहीं करेंगे जब तक bank NIFTY इसके ऊपर नहीं निकलता, जो ऑल टाइम हाई है चौवालीस हज़ार एक सौ इक्यावन, इसके ऊपर जब तक bank NIFTY नहीं निकलता हम यहाँ पे कोई भी लॉन्ग का ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। इनफैक्ट अगर यहाँ पे आपको इस लेवल पे कहीं पे भी इस रेंज में चौवालीस हज़ार एक सौ से लेकर चौवालीस हज़ार के बीच में इस रेंज में कहीं पे भी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे एक इस टाइप का प्राइस एक्शन दिखता है तो हम यहाँ पे अग्रेसिव शॉर्ट करेंगे, स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के लिए हम नीचे में प्लान करेंगे और स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलेंगे। मैं आपको रीज़न बता देता हूँ कि मैंने क्यों बोला कि हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, क्योंकि अगर आप यहाँ पे वेव का एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पे आपका ये बी का फॉर्मेशन हो रहा है, लाइक ये बी का फॉर्मेशन है, तो यहाँ से ये काउंटिंग स्टार्ट हुई थी। तो मैं अगर यहाँ से इस हाई से लेके इस लो तक का ये लगाऊं फीबो, तो आप देखेंगे ये जो रिट्रेसमेंट हो रहा है ये बिल्कुल 81% के लेवल से रिट्रेसमेंट हो रहा है। इट मीन्स कि ये रेजिस्टेंस का लेवल है। तो यहाँ हमें एक प्राइस एक्शन मिलता है तो हम कंफर्म हो जाएंगे कि हाँ सेलिंग के साइड में हम सेफ है और स्टॉप लॉस भी बहुत छोटा सा होगा, तो हम स्टॉप लॉस देके छोटे से स्टॉप लॉस में रिस्क यहाँ पे ले सकते हैं। इनकेस अगर bank NIFTY ऊपर को निकल जाता है तो हम स्टॉप लॉस ट्रिगर करके ट्रेड से बाहर हो जाएंगे। हम लॉन्ग के साइड के लिए इंटरेस्टेड नहीं है जब तक bank NIFTY इस लेवल के ऊपर नहीं निकलता है। अगर हम STOCKS की बात करें तो पहला स्टॉक जो चार्ट पे अच्छा लग रहा है वर्लपूल, हमने कल भी वर्लपूल डिस्कस किया था बट अनफॉर्चुनेटली हमें आ, कहीं पे एंट्री मिला नहीं। हमने डिस्कस किया था कि वर्लपूल इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, अगर इसके ऊपर निकलता है तो हम यहाँ पे लॉन्ग करेंगे। तो जो हमारा लेवल था वो तेरह सौ पचहत्तर के आसपास का लेवल था, तो कल के लिए भी हमारा सेम लेवल होगा वन थ्री सेवन फाइव के ऊपर अगर वर्लपूल निकलता है फ्लैट खुलने के बाद, या थोड़ा गैप डाउन खुलता है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत कहीं पे भी तेरह सौ साठ पैंसठ के आसपास खुलता है और वन थ्री सेवन फाइव के ऊपर निकलता है तो हम इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। नीचे में हम यहाँ पे सात से आठ रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए प्लान करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक अगर देखें तो डिक्सन, ये भी अच्छा लग रहा है चार्ट पे, यहाँ पे भी एक बुलिश मोमेंटम बनता हुआ दिख रहा है क्योंकि काफी टाइम से ये एक बेस बना रहा है और सेम वर्लपूल का सेटअप है, यहाँ पे भी एक रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा है। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है तो हम हम थोड़ा वेट करेंगे, हम वेट करेंगे थ्री जीरो फोर फाइव के ऊपर निकलने का। अगर ये थ्री जीरो फोर फाइव के ऊपर निकलता है तो हम इसे लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे भी हम दस से बारह रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए प्लान करेंगे। ये कोशिश करेगा इस स्विंग के ऊपर कहीं पे आके क्लोज देने का कि बुलिश मोमेंटम जो है वो कंटिन्यू कर सके, और यहाँ पे गैप भी दिख रहा है तो हो सकता है कि यहाँ ऊपर निकलने के बाद ये गैप को फिल करने के लिए आ जाए। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखेंगे तो ये टॉरेंट पावर, यहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर बनता हुआ दिख रहा है। तो अगर मान लीजिए कल ये फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद अगर फाइव टू फाइव के नीचे निकलता है तो हम इसको इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं। ढाई से तीन रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए प्लान करेंगे। ये इस स्विंग को रिटेस्ट करने की कोशिश करेगा और देन आफ्टर मेक श्योर कि ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ प्रॉफिट आने के बाद फिर सेकंड हाफ में एक शार्प रिकवरी देखने को मिले और एक हैमर टाइप का कैंडल यहाँ पे बनता हुआ दिखे। तो मेक श्योर कि प्रॉफिट टाइम पे बुक करेंगे और जल्दी एग्जिट करेंगे। So all right friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching, keep learning and keep earning. Happy weekend.